दोसो आज मैं बात करूँगा एक बहुत ही इंपार्टेन टॉपिक पे इंग्लिश में जब हम कोई भी चीज बोलते हैं तो उसे बोला जाता है सेंटेंस इंदी में बोला जाता है वाक के तो ये सेंटेंस ये वाक के हैं इंगलिश में माने जाते हैं चार टाइप के पहला टाइप वो जिसमें हमको इस स्टेटमेंट देते हैं यानि कोई डिकलेरेशन करते हैं जैसे हम्टी ड्रम्टी साट अन वाल ये एक स्टेटमेंट है ऐसे sentences को declarative sentences बोला जाता है दूसरे type की होते हैं जिनमें सवाल पूछे जाता है जैसे where do you love? तुम कहां रहते हो? तो इसको interrogative sentence कहा जाता है यानि सवाल पूछने वाले वाकिये तीसरे type की sentence होते हैं जिसमें हम कोई command देते हैं या फिर request करते हैं कोई order देते हैं जैसे be quiet ये command देना हो गया तो ऐसे sentences को कहा जाता है imperative sentences इन तीनों के अलावा एक type और होता है जिन sentences में हम अपने अंदर की strong feelings को express करते हैं जैसे how cold the night is कि रात कितने ठंडी है what a shame कितने शर्म की बात है तो इस type के sentences जिन में strong feelings को बताया जाता है as a sentence को कहा जाता है exclamatory sentences तो English में ये चार type होते हैं sentences की